नमस्कार, फल में बीट में आपका सुआगत है और मैं हूँ आपके साथ कृतिका वर्मा शादी की रस्मों को बीच में छोड़ कर मुंबई पहुंचे कपिल शर्मा गिनी भी हो गई कपिल की इस हरकत से हैरान अब आप सूच रही होंगे यहाँ पर कपिल शर्मा की 12 दिसंबर को शादी होने वाली है तो अच्छानक ये जना अब अब मुंबई क्या करने पहुंच गए है वे इसकी वज़ा सलमान खान, अर्बास खान और उनके पिता सलीम खान को बताया जा रहा है एक तरफ अपने आने वाले नए शो तो दूसरी तरफ शादी की तयारियों के स्ट्रेस को शायद का पहले एक साथ नहीं लेना चाहते हैं शायद इसलिए बुद्वार को कपिल शर्मा ने अपने नए शो का पहला शूट निपटा दिया हाला कि इसका टेली कास्ट टीवी पर दिसंबर एंड तक होगा मगर शादी से पहले शो का पहला एपिसोड कपिल शर्मा ने शूट करके अब तनाव मुक्त हो गए हैं अब उनका सारा ध्यान अपनी शादी पर ही लगा रहेगा कपिल आठ दिसंबर को पंजाब जाएंगे अपने नए शो के जिम्मेदारी भाबते हुए कपिल ने सोनी चानल से शादी से पहले एक शूट निपटाने की इच्छा को जाहर किया था ताकि शादी के बाद कुछ छुटिया बिता कर अराम से दूसरा एपिसोड शूट कर सके तब तक दिसंबर एंट में टीवी पर पहला एपिसोड टेलिकास्ट हो जाएगा हाला कि पहले कपिल शर्मा की शादी के बाद शो का पहला शूट करने की बाते सामने आई थी आपको बतादे कि मुंबई में शादी की तैयारियों से जुड़ा हुआ काम नपटा कर कपिल शर्मा आठ दिसंबर तक पंजाब के लिए रवाना होंगे इस बार कपिल शर्मा के शो को बॉलिवूड अभिनेता सलमान खान के कंधों का सहारा मिला है शो को सलमान खान प्रेड्यूस कर रहे हैं शो का पहला एपिसोड भी सलमान खान अर्वास खान और wszyscy हैं के साथ ही शूट हुआ है खबरों के मुताबिक पहले एपिसोड के लिए कपिल के साथ सलमान, अरबाज, सलीम के अलावा नवजोद सिंग, सिद्धू, चंदन प्रभाकर, कीकु, शारदा, भारती सिंग, सुमोना चकरवती, कृष्णा अभीशेक और रोशेल राव ने भी शूटिंग की ऐसा पहली बार हुआ है जब अरबाज और सलमान अपने पापा सलीम के साथ कपिल के शो पर पहुँचेंगे, तीनों एक दूसरे को लेकर अपनी निजी जिन्दगी पर भी बात करते दिखाई देंगे, वही इस दोरान कॉमेडी और मस्ती का खूब दड़का भी लगने वाल वेलब जहां एक तरफ कपिल शर्मा ने अपना पहला एपिसोड शूट कर लिया है, तो वही दूसरे तरफ कपिल और गिने की शादी 12 दिसंबर को होने वाली है, ऐसे में कपिल के फैंस के लिए दोनों ही खबरे किसी सौगात से कम नहीं है, फ़लाल इस वीडियो में बस अ नहीं लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा